नमस्कार, स्वागत है आपका NewsWorldIndia में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi. एक नजर डालेंगे उत्तराखंड की खबरों पर। शादी समारोह में मामूली सी बात को लेकर एक बैंक कर्मचारी की निर्मम हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया। लेकिन जब क्षेत्र के विधायक परिजनों से मिलने पहुंचे तो ग्रामीणों ने उनका विरोध किया। देखिए ये रिपोर्ट। बीती छब्बीस अप्रैल को जगजीतपुर निवासी परमजीत की जान ले ली गई थी, जिसके बाद परिजनों को सांत्वना देने के लिए क्षेत्र के विधायक आदेश चौहान मृतक के घर पहुंचे थे। लेकिन जैसे ही विधायक वहां पहुंचे, ग्रामीणों ने उनका विरोध कर दिया, जिसके बाद मौके पर मौजूद कनखल थाने की पुलिस ने ग्रामीणों को किसी तरह से शांत कराया।
निंदा करता हूँ और एक होनहार बच्चा हमारा, वो मतलब मैं तो उसको कई बार मिला भी हूँ, बहुत पढ़ा लिखा और अच्छा लड़का था और उसकी इस तरह से हत्या कर दी गई। उसकी जितनी भी निंदा की जाए उतनी कम है। और मेरी उनके पूरे परिवार से बातचीत हुई, मैंने पुलिस के अधिकारियों से बात करूँगा, उनसे हुई भी है मेरी बातचीत, और जो भी अपराधी हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उनको सजा दिलवाई जाएगी। और हम हर तरह से पीड़ित परिवार के साथ हैं और जहाँ भी हम चौबीस घंटे उनके साथ खड़े हैं और उनको न्याय दिलाएंगे। हो सकती है मुझे कहीं तक भी जाना पड़े उनके साथ में। और उनकी पीड़ा का कोई अंत नहीं है। इतना बड़ा कष्ट है, इतना बड़ा पहाड़ उस परिवार पर टूटा है। एक डेढ़ साल पहले जिस बच्चे की शादी हुई हो, छः चार छः महीने का गोद, गोद में बच्चा हो, वो विधवा हो गई है हमारी एक बिटिया, तो इससे बड़ा किसी भी परिवार के लिए उससे बड़ा दर्द क्या हो सकता है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत असहनीय दर्द पूरे परिवार के लिए है और उसका उसको कम नहीं किया जा सकता। लेकिन हाँ, अपराधियों को सजा दिलवाने के बाद में जरूर उनके मन को कोई तसल्ली होगी और उनको अपराधियों को सजा दिलाने के लिए जो कुछ भी करना पड़े हम वो सब कुछ करेंगे।
दरअसल ग्रामीणों को विधायक से ये नाराजगी थी कि हत्या के इतने दिन बाद वो परिजनों से मिलने पहुंचे, जबकि विधायक को घटना के तुरंत बाद ही मौके पर पहुंच जाना चाहिए था। हालांकि बीजेपी विधायक ने पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने का आश्वासन दिया है। बता दें कि शादी समारोह में मामूली सी बात को लेकर दो पक्षों में बहस हो गई थी, जिसके बाद बैंककर्मी परमजीत की पत्थर मारकर हत्या कर दी गई थी। हालांकि घटना के कुछ ही घंटों बाद कनखल पुलिस ने आरोपी युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। NewsWorldIndia के लिए हरिद्वार से इंतजार रजा की रिपोर्ट। देश में कोरोना मरीजों की तेजी से बढ़ती संख्या को देखते हुए आगामी चार धाम यात्रा को रद्द कर दिया गया है। ये यात्रा चौदह मई से शुरू होने वाली थी। यात्रा रद्द करने को लेकर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने इस बात की जानकारी दी। देखिए ये रिपोर्ट।
देश में बढ़ते कोरोना को लेकर तमाम पाबंदियां लगाई जा रही हैं और नाइट कर्फ्यू से लेकर लॉकडाउन तक लगा हुआ है। ऐसे में उत्तराखंड में भी कोरोना के मामले बढ़ते देख चार धाम यात्रा रद्द कर दी गई है। यात्रा रद्द करने को लेकर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा है कि प्रदेश में कोरोना के मामले में बढ़ोतरी को देखते हुए यात्रा को स्थगित किया जाता है। केवल पुजारी ही वहां पर पूजा कर सकते हैं। बता दें, पूरे देश के लोगों के लिए चारधाम यात्रा को अभी के लिए बंद किया जाता है।
चारधाम यात्रा प्लान क्या है?
चार धाम यात्रा को लेकर के अभी जिस तरह कोविड है तेजी से बढ़ रहा है, उसको देखते हुए स्थगित किया जाता है और साथ ही केवल पुजारी वही वहाँ पूजा पाठी करेंगे, बाकी कोविड को देखते हुए सभी मैं कह सकता स्थगित इसको हम कर रहे हैं।
विनोद आईडी घुमा के चमक रही। संबंधित जिले के लोग भाग लेंगे सर?
कोई नहीं, केवल तीर्थ पुरोहित ही पूजा करेंगे।
पूजा।
पूजा अर्चना नियमित होगी, नियमित समय पे आपका पट खुलेंगे, लेकिन जो राहुल जी हैं, जो पूजा पाठी हैं, जो पुजारी हैं, वही वहाँ पूजा अर्चना करेंगे। बाकी शेष लोगों को, पूरे देश के लोगों को चार धाम यात्रा अभी बंद है। और
आपको बता दें कि चौदह मई को यमुनोत्री मंदिर के कपाट खुलने के साथ चारधाम यात्रा शुरू होनी थी। पिछले साल भी उत्तराखंड सरकार ने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए चारधाम यात्रा पर रोक लगा दी थी। इसके बाद राज्य सरकार ने एक जुलाई से श्रद्धालुओं के लिए चारधाम यात्रा शुरू की थी। जुलाई के अंतिम हफ्ते में राज्य सरकार ने कुछ शर्तों के साथ अन्य राज्यों के श्रद्धालुओं को चारधाम यात्रा पर आने की अनुमति दी थी। उत्तराखंड की प्रसिद्ध चारधाम यात्रा के तहत श्रद्धालु उत्तराखंड स्थित बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री की यात्रा करते हैं। इस यात्रा में लाखों लोग शामिल होते हैं। यात्रा में शामिल होने के लिए देश के अलग अलग राज्यों से भक्त यहां पहुंचते हैं। Bureau report, news world India. Uttarakhand में कोरोना को देखते हुए राज्य सरकार की तरफ से स्वास्थ्य सुविधाएं दुरुस्त कराई जा रही हैं। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने सी एम आवास पर एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। बता दें, अलग अलग जनपदों में कुल एक सौ बत्तीस एम्बुलेंस कोविड उन्नीस के चलते काम में प्रयोग की जाएंगी, जिसके चलते करीब एक दर्जन एम्बुलेंस को तीरथ सिंह रावत ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि उत्तराखंड में लगातार सभी व्यवस्थाओं को सही किया जा रहा है और माननीय हाईकोर्ट के जो भी दिशा निर्देश हैं उनके अनुरूप भी कार्य किया जा रहा है।
हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं और अभी जो कुंभ में जो एम्बुलेंस लगी थी एक सौ आठ, वो एक सौ अड़सठ के लगभग एक सौ पहले थी और उन सब को हमने हर डिस्ट्रिक्ट में इवन पर विधानसभा में दो दो तीन तीन एम्बुलेंस दी हैं और आज उस उन क्षेत्रों में भी भेज दिया गया है। अभी आप ही के सामने रवाना कर दिया गया है। ये सब वहाँ सेवाएं देंगी कोविड को लेकर के, और बाद में पूरी तरह जो आम जन की भी जो जिस प्रकार का भी उनको दुख कष्ट होगा उन पे ये फिर शुरू हो जाएंगे।
टिहरी जनपद के देवप्रयाग विधानसभा अंतर्गत डागर पट्टी संघर्ष समिति ने ग्रामीणों की कोरोना रिपोर्ट आने में हो रही देरी के लिए प्रभारी चिकित्सा अधिकारी हिमानी पयाल से रिपोर्ट जल्द देने की मांग की। डागर पट्टी संघर्ष समिति के संयोजक गौरव राणा ने कीर्ति नगर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की प्रभारी चिकित्सा को इस संबंध में ज्ञापन भी सौंपा। बता दें, राणा ने बताया कि डागर पट्टी के अंतर्गत गवार टोला गांव के एक सौ तेईस लोगों का सैंपल लिया गया था, लेकिन रिपोर्ट सिर्फ पांच लोगों की ही आई और पांचों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बाकी लोगों की रिपोर्ट नहीं आने से क्षेत्र में दहशत का माहौल है। लालकुआ से निकटवर्ती क्षेत्र बिंदु खत्ता में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी की ओर से बिंदु खत्ता के कार रोड की सभी सड़कों और दुकानों को सैनिटाइज किया गया। यहां बिंदु खत्ता बी जे पी मंडल अध्यक्ष दीपक जोशी के नेतृत्व में टैंकर की सहायता से क्षेत्र के दर्जनों बी जे पी कार्यकर्ताओं ने इंदिरा नगर, राजीव नगर, बोरिंग पट्टा और कार रोड की सड़कों पर सैनिटाइजर का स्प्रे किया। इस दौरान सड़क किनारे खड़े वाहनों को भी सैनिटाइज किया गया। उत्तराखंड में विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल ने आज राज्य की स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर स्वास्थ्य महानिदेशक डॉक्टर तृप्ति बहुगुणा से फोन पर बातचीत की। इस दौरान स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रदेश में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए किए जा रहे प्रयासों और प्रबंधों के संबंध में चर्चा की गई। साथ ही कोरोना टीकाकरण, प्रदेश में रेमडेसिविर इंजेक्शन की उपलब्धता, ऑक्सीजन की आपूर्ति समेत कोरोना संक्रमण का इलाज कर रहे अस्पतालों और कोविड नाइन्टीन केयर सेंटरों की व्यवस्थाओं के संबंध में जानकारी ली गई।
D G health doctor Tripti Bahuguna से आज मेरी बातचीत हुई है। प्रदेश भर में जिस प्रकार की स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर मेरी उनसे चर्चा हुई है और निश्चित रूप से जिस प्रकार से हमारे तमाम डॉक्टर्स, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ चौबीस घंटे अपनी मुस्तैदी से काम कर रहा है, मैं निश्चित रूप से बहुत उनको साधुवाद दे रहा हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि इसी प्रकार से वो जनता के इस कठिन दौर में भी अपना बहुत ज़्यादा सहयोग प्रदान करेंगे, क्योंकि जिस प्रकार से बहुगुणा डॉक्टर बहुगुणा से मेरी बातचीत हुई है, वास्तव में उनको भी मैं दाद दे रहा हूँ। उन्होंने उनके नेतृत्व में पूरा प्रदेश भर का हमारा जो मेडिकल स्टाफ है वो कोरोना की लड़ाई में बहुत अहम अपना भूमिका अदा कर रहा है। और साथ साथ मैंने उनसे आग्रह किया, मेरे विधानसभा क्षेत्र में जो सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ डॉक्टर्स, नर्सेज, वार्ड बॉयज़, इसकी भी वहाँ और आवश्यकता मुझे लगती है, उसके लिए मैंने आग्रह किया है। निश्चित रूप से आज के दौर में हमारे डॉक्टर्स या नर्सेज या पैरामेडिकल स्टाफ मुझे तो भगवान की तरह दिखाई देते हैं। मैं निश्चित रूप से उनकी पूरी पूरी प्रशंसा भी कर रहा हूँ, उनको साधुवाद भी दे रहा हूँ। और इस कठिन दौर में जिस प्रकार से उन वो सेवाएं दे रहे हैं वो प्रशंसा के पात्र हैं, साधुवाद के पात्र।
उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.